नमस्कार स्वागत है आपका राज्य सभा टीवी में मैं हूँ आपके साथ हम्रता चौरसिया आए शुरुआत करते हैं सुर्ख्यों के साथ लोग सभा चौनाव के पाच्वे चरण में करीब 61 फीसिदी से जादा मतदान पस्च्य मंगाल में 75 और जहारखन में 64 प्रतिशत वोटिंग साथ राज्यों के 51 सीटों पर हुआ मतदान 674 ओमिद्वारों की किस्मत का फैसला एवियम में बद पाच्वे दौर के दिगजों में अमेठी से राहूल गांधी और स्मृती रानी आवने सामने रायबरेली से सोन्य गांधी और लखनों से राजना सिंग, केंद्रे मंत्री जोहिन सिनहा, राज्यवर्धन सिंग राठोर आरजुन राम मेघवाल और निरंजन जोती के अलावा पूर्व मुख्य मंत्री बाबुलाल मरांडी, आरजुन मुंडा और महभूबा मुफ्ती समेत मैदान में कई दिगज रुधान मंत्री नरेद मोदी की पस्चिम बंगाल और जारखन में जनसभा चक्रवात पौनी को लेकर मपना बेनरजी पर राजनीती करने का आरोप लगाया कहा पस्चिम बंगाल का बच्चा बच्चा ट्रिपल टी टेक्स से परिचित जारग्राम में भी ममता पर साधा निश्वाना विजबिय अध्यक्षा मिश्चाह और राहुल गांधी ने भी अगले चरण के लिए जोखी ताकर प्रधान मंत्री नरिन मोदी ने ओडीसा के तूफान प्रेडित इलागों का किया हवाई सर्वेक्षन राज्य सरकार के साथ बैठक कर राहतकार्यों का भी लिया ज्वाईजा एक हजार करून रुपे किया तिरिक्त साहेता का एलान 20 माई को ओडीसा में होगी नीट की परीक्षा और सीबियसी की दसमी बोड परीक्षा की नतीजों का एलान 500 में से 499 नंबर हासिल कर 13 चात्र पहले स्थान पर रुजल्ट में त्रिवेंद्रम जोन निकिया टॉप प्रुधार मंत्री और मानम संसाधन विकास मंत्री ने चात्रों को दी बधाई और आए बुलेटिन में सबसे पहले खबरे लोगसभाचनाव से जुड़ी हुई कड़ी सुरक्षा के बीच देश के साथ राज्यों के क्यावन सीटों पर आज चुनाव संपन्न हो गया च्छे बजे तक 61 फीसदी से जादा वोटिंग की खबर है लोगों में मतदान को लेकर उत्साह दिखाए दिया सुभा से ही मतदान केंद्रों पर लोगों की भीड नसर आई पाचमे चरण के चुनाव के साथ ही रजिस्थान और जमुकश्मीर की सभी सीटों पर चुनाव संपन्न हो गया पाचमे चरण में उत्तरप्रदेश की चौधा व्रजिस्थान की बारहा मध्यप्रदेश और पस्चिम बंगाल की साथ साथ बिहार की पाच जहरखन की चार और जमुकश्मीर की दो सीटों पर वोट डाले गये अनंतनाक सीट पर तीसरे और अंतिम दोर का मतदान हुआ इस सीट पर तीन चरणों में मतदान पूरा हो गया इस दोर में 674 उमिदवारों की किस्मत का फैसला एवियम में बंध हो गया है इससे पहले चार चरणों में 373 सीटों पर मतदान पूरा हो चुका है इसके बाद छठे और साथ में चरण में 69 सीटों पर मतदान होगा और पाच में चरण की वोटिंग के बाद चुनावायों की प्रेस कॉन्फरेंस आई सीधा रुख करते हैं How many number of people voted as compared to 2014 in 2019 for the first 4 phases it is nearly 6 crore more number of voter have voted so if you if I give you the exact number 5.94 crore number of more voters have actually participated vis-a-vis 2014 in 2019 first 4 phases so that shows that how much is the optimism and how much is the participation and if I also would like to be very happy to share with you that the women voters have really come out in a big number and in these 4 phases 20 crore number of women voters have actually voted if you see the third gender 6389 number of third gender people they have participated and if you see in absolute percentage figure for first 4 phases the voting percent up to fourth phase is higher by 1.09 percent so if you add all the four phases of 2014 and 2019 the increase voting percentage wise is 1.09 percent I know come to the fifth phase and in today's fifth phase total number of 8.77 crore electors in I mean they were eligible today to participate in the fifth phase if I give you the break up it is 4.60 crore male electors 4.14 crore women electors female electors and 2,119 third gender they were eligible to participate and out of that the turnoff I will be telling you in the end if you see 99,000 to 80 number of polling station today the polling took place for the phase 5 and a very sort of interesting figure I am giving it to you out of this nearly 1 lakh number of polling stations I am rounding it off 81 percent were rural polling stations so majority of the polling stations were rural in this particular phase the persons with disability marked for today's phase were total 6.19 lakhs and if you see the young voters 18 and 19 years age cohort total 17 lakh number of voters were eligible to gas vote today and I really express my heartfelt thank and gratitude to all the voters especially the women persons with disability and also the senior citizens who came out in big number and as I have already told up till fourth phase 1.09 percent was the additional turn out if you see absolute number it is more than 5 crores they came in big number and I also thank the security personnel the entire set of ROs, AROs, DOs and polling personnel which are in lakhs of number the BLOs who have really made this exercise in a very peaceful way to be organized and they really had a good sort of support they gave to us and to the voters I also thank all the media the print and electronic media who have always been our our partners and have from time to time given us many of the good leads on which the election commission has acted immediately and have also given response to you and many of the things were done as per an upgrade to the UN will be given to us for the use of US預先 from the UN and UN's so that we all see the poll Minister for the UN because we have been one of the UN's and the UN's will be two in high school and the UN's will be one of two positions and there is no support in UN in the UN anymore so that we have some help for the UN's will see it is also to use the UN's will be the UN's will be the UN's will be the UN's will be the UN's will has been the UN's will be the UN's will be the UN's will be the UN's will मुकाबला BJP के स्मृती एरानी से है SP, BSP और RLT कट बंधन ने यहां से उमीद्वार नहीं उता रहा है राइबरेली सीट से कॉंग्रिस की पूर्व ध्यक्ष और UP के चोहर परसन सोनिया गांधी चुनाव मैदान में हैं और उनका मुकाबला BJP के दिनेश प्रताप सिंग से है 2014 में सोनिया गांधी ने BJP प्रत्याशी अजय अगरवाल को और 2009 में सोनिया गांधी ने इस सीट पर BSP के उमीद्वार को हराया था लखनव लोग सभा सीट पर BJP की तरफ से राजनास सिंग और कॉंग्रिस की तरफ से आचारे प्रमोद क्रश्टम चुनाव मैदान में है इनके अलावा शत्रगन सिनहा की पतनी पूनम सिनहा भी यहां से लोग सभा चुनाव लड़ रही है उन्हें SP, BSP, RLD गडबंधन ने अपना उमीद्वार बनाया है 2014 में लखनव से केंद्रे मंत्री राजनास सिंग ने कॉंग्रिस की तरफ से चुनाव मैदान में उत्री रीता बहुगुडा जोशी को हराया था 2009 में ये सीट BJP की तरफ से लाल जी टंडर ने जीती थी अरशद इलियास सिद्धिकी भी मैदान में है वहीं फैजबाद सीट पर BJP कॉंग्रिस और सपा बस पार LD गडबंधन के बीच त्रिकोडिये मुकाबले के आसार है BJP की तरफ से यहां से मौझूदा सांसर्थ लल्लू सिंग कॉंग्रिस की तरफ से पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष निर्मल खत्री और समाजवादी पार्टी की तरफ से अनन सिंग मैदान में है और आए सीधा रुक करते हैं आज क्या कुछ रहा मतदान को लेकर लोगों में उत्सा सीधा रुक करेंगे नविकरम सिंग जो की उतरप्रदेश की जानकारी हमें देंगे साथी राजस्थान के चुनावी मोहल को लेकर कृती मिश्रा हमाई साथ जुड़े है सबसे पहले नविकरम आपका रुक आज 14 सीटों पर वोटिंग थी पाच्वी जरल में और बहुत हाई प्रोफाइल सीट अमेठी राइबरेली और साथी लखनों भी अगर पिछली बार की बात करें 2014 की तो इस 14 सीटों में से 12 बीजोपी की खाते में गई थी इस बार का क्या चुनावी समिकरण है और आज वोटिंग को लेकर लोगों में कितना उत्सा और क्या मुद्दे जो एहम थे अमरता सबसे पहले बात वोटिंग की कर लेते हैं वोटिंग आज जिस तरीके से सुबह से हमें कतारे दिख रहे ही थी काफी लोग वोट करने आए हम लखनों में मौजूद थे लखनों में अक्सर ये होता है कि शहरी उदासींता के चलते वोटर कम निकल पाता है लेकिन आज पिछले दिनों के मुकाबले आज तापमान काफी जादा था लखनों का बावजूद उसके बड़ी संख्या में वोटर निकल कर आए एक बात हम गौर करना चाहेंगे कि जैसे कि पहले हम लोग देखते थे कि जो वोटर पार्टी के लोग जाते थे प्रचार होता था लेकिन अब चुनाव आयों की सक्ती के चलते अब उस तरीके का प्रचार नहीं हो पाता मद्दान के दिन या मद्दान के पहले एक दिन पहले बावजूद इसके बड़ी संख्या में मद्दाताओं का घर से बाहर निकलना ये दिखाता एक अच्छा संकेत है डेमोकरसी के लिए और आज मैंने देखा कि महिला मद्दाता बड़ी संख्या में मद्दान केंद्रों तक पहुची पोलिंग बूद पर करें तो देश के काई हिस्सों से अच्छा जेंडर रेशियो है जबकि वह ग्रामीड इलाका है कई बार महिला सांसत भी वहां पर चुनी जा चुकी है रिकॉर्ड बार तो उनके मुद्दे अलग हैं हर जगे ग्रामीड मद्दाताओं के मुद्दे अलग हैं शेहरी मद्द खड़ा किया है तो थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है और खास तोर पर अगर अमेठी है तो अमेठी में बीजेपी ने अपनी कद्दावर नेता इसमरती इरानी को उतारने के बाद वहां की लड़ाई बेहत दिल्चस्प हो गया हालाकि राइबरेली में सुनिया में जिस तरीके से जो विपक्ष है समाजवादी पार्टी और बस्पा का घड़ बंदन साथ ही कॉंग्रिस दोनों अपने प्रत्याशी बहुत लंबे तक तैय नहीं कर पाये थे तो बीजेपी के लिए आप भी एक सेफ सीट की तरह बना हुआ है लखनौ मुद्दे अलग ह हर शेतर के हर शेहरी मद्दाता ग्रामीन मद्दाता साथी बेरोजगारी समेत कई मुद्दे हैं लेकिन एक जो सबसे बड़ी चीज़ क्योंकि महिला मद्दाताओं का मैंने जिक्र किया था महिला मद्दाताओं में ये देखने को मिला क्यों ज्वला योजना समेत कई ऐसी यूजना हैं मुद्रा यूजना का भी फाइदा ज्यादा से ज्यादा महिलाओं को मिला बिल्कुल ना विक्रम तो पाच्चीर चरण था उतरप्रदेश की खासकर बात करें तो कृती जैपूर से हमारे साथ जुड़ गी हैं कृती आज पाचीर चरण में राजस्थान की जिन्बारस सीटों पर मतदान हो असके बाद सभी 25 सीटों पर मतदान संपन हो चुका है 2014 की तस्वीर हमें पता है क्लीन स्वीप किया था भारते जिनता पार्टी ने इस बार सबसे पहले मतदाता हो कि रुज़ान के बारे में आप से जानना चाहूंगे आज वोटिंग को लेकर और क्या समीकर अनुहा का अब रता देखिए अभी इलेक्शन कमिशन की प्रेस कांफरेंस चल रही थी तो जो फाइनल आकड़े हैं वो हमें थोड़ी देर में ही पता चलेंगे लेकिन जो लास्ट आकड़े हमें पता चले थे जो आपचारिक आकड़े थे वो राजस्तान की अगर बात करें तो 50% पोटर टर्न आउट रहा तीन बजे तक उसके बाद जो सबसे जादा हाइस पोटर टर्न आउट रहा वो गंगा नगर में रहा तकरीबन 57% उसके अलावा चुरू और अलवर में 51% और जैपूर में 54% देखे अगर मैं सियासे एक्वेजिन्स की बात करू तो कई बड़े उमीदवार हैं जिनकी किस्मत का फैसला इ जिते इंद्र सिंग हो इसके अलावत कृष्णा पुनिया हो अब सभी उमीदवारों की किस्मत का फैसला इवियम में कैद हो चुका है और अगर वोटर टर्न आउट की बात करें तो देखे जो पहला फेस ता जिसमें 13 पर वोट डले थे उसमें 68% था जो 2014 के मुकाबले तक कि बीजेपी को पूरा confidence है कि जिस तरह का performance उसका 2014 में रहा था वही वो इस बार भी repeat करेगी लेकिन आप देखना होगा कि जो मदाता है उन्होंने क्या फैसला दिये है और रिजल्स 23 मैं को ही पता चलेंगे शुक्रिया आप दोनों का नविक्रम आपका भी सुक्रिया लोकसभा चुनाव का पाच्वा दौर आज पूरा हो गया जहांपे सभी राज्जियों में मतदान शान्ती पूर्वक संपन हुआ तो वहीं पस्चिम बंगाल में मतदान के दौरान एक बार फिर से हिंसा की घटना सामने आई पस्चिम बंगाल के नादिया जिले के बंगा प्रदान में एक व्यक्ति की घायल होने की खबर है वहीं दूसरी और पुलवावा में बूथ के बाहर ग्रिनेट से हमला किया खबरों के मताबिक आतंक्यों ने चटपोरा बूथ के बाहर ग्रिनेट से धमाका किया प्रदान मंत्री नरेन मूदी ने आज पस्चिम बंगाल के तमलुक और जहार ग्राम के अलावा जहार खंड के च्वाई बासा में जनसभा को संबोधित किया पुरधार मंत्री ने जहर ग्राम में कहा कि आज बंगाल में जैश्री राम बोलने वालों को मम्ता सरकार जोएल भेज रही है इससे पहले पुरधार मंत्री ने तमलुक में भी रैली को संबोधित किया पश्चिम मंगाल में राम नाम लेना भी अपराध हो गया है क्या अरे दिदी राम जी के आगे अच्छे अच्छों का अहंकार चूर चूर हो गया आपका अहंकार कहां तक ठहर पाएगा वाम पंथियों का तो समझ में आता है आपने तो इनी वाम पंथियों के विरुद लड़ाई लड़ी थी मा, माटी और मानूस ने आपको शक्ती दी थी फिर आप जैसी राम को कहने वालों को जेल क्यों बेजने लगी हो उन्हें चक्रवाद फोनिको लेकर ममताब एनरजी पर राज़नीती करने का आरोप लगाया प्रधान मंत्री ने कहा कि उन्हें चक्रवाद के बारे में ममताब एनरजी से फोन पर बात करने की कोशश की थी लेकिन ममताब एनरजी ने उनसे फोन पर बात नहीं की पस्ट्रिमंगाल का बच्चा-बच्चा टृपल टी टेक्ष से परिचित है त्रणमोल तोला बाजी टैक्स से परिचित है ये त्रणमोल तोला बाजी टैक्स ये है ट्रिपल टी टैक्स कॉलेज में एडिमिशन हो टीचर की भरती हो या ट्रांसपर हो लोग बताते हैं कि सब जगा त्रणमोल तोला बाजी टैक्स लगता है पस्चिम मंगाल के अनेक स्कूलों में टीचर नहीं है टीपल टीके चलते अनेक स्कूल में पढ़ाने की बजाए कौड के चक्कर लगा रहे है बच्चों का भविश पस्चिम मंगाल की आने वाली पीडियों का भविश बरबाद करने वाली सरकार को जब तक आप सजान नहीं देंगे वो सुधरने वाली नहीं है बिजोपी अध्यक्ष अमिश्वाह ने आज बिहार में कई जगह उपर जनसभा को संबोधित किया बेतिया की रैली में अमिश्वाह ने कॉंग्रेस पर निश्वाना साधा उन्होंने कहा कि एनार्सी के मुद्दे पर बिजोपी कोई समझोता नहीं करेगी और सभी घुस्पैठियों को बाहर का रास्ता दिखाये जाएगा आज बाबा काम ठोड़ कर सुन लो आपके लिए प्वाप्टेंग का सवाल हो सकता है हमारे लिए इते इसकी सुड़क सासा सवाल और कौंग सद्यक्ष राहूल गांधी ने आज हर्याना के भीवानी में जनसभा को संबोधित किया राहूल गांधी ने कहा कि नियाई योजना के माध्यम से लोगों को रोजगार दिलाया जाएगा और गरीब महिलाओं के खाते में डारेक्ट पैसा ट्रांसफर होगा एक किसानों का बजट बनेगा एक नैशनल बजट बनेगा और किसानों का बजट पहले बनेगा बेवानी के किसानों हम यहाँ आपको अपनी मन की बार बोलने नहीं आए हैं हम आपका ओर्डर सुनने आए हैं अब यह माता है मैंने बैटी हैं, मैंने आपसे पहले ही बोला, पहले ही बोला देखिए, नियाई योजनवा पैसा आपके बैंक अकाउंट में जाएगा प्रुधान मंत्री नरिंद मोदी ने आज चकरवाद फौनी से पेड़ित ओडिसा का दौरा कर, हालात का जायजा लिया उन्होंने ओडिसा के लिए एक हजार करून रुपे वित्य साहिता देने की घोशना की, इससे पहले केंद्र सरकार ने ओडिसा के लिए तीन सो क्यासी करून रुपे की साहिता दी थी पुर्धान मंत्री ने पूरी, खुरदा, कटख, जगस सिंग्पुर, जाजपुर, केंद्रपाड़ा, भदरग और बालासोर जिलों में चकरवात के बाद के स्थितिका हवाई सरवेक्षन कर जोई सलिया हवाई सर्वेक्शन से लौटने के बाद प्रधान मंत्री नरीन मोदी ने ओडिसा के नागरीकों की तारीफ करते हुए कहा उन्होंने तूफान से तबाही से मदद के लिए एक हजार करों रुपे के ततकाल मदद का एलान किया है कि ऐसी विकट परिस्थिती में तत्काल जो काम है पानी हो बीजली हो कम्मिनिकेशन हो हेल्थ के लिए आवश्यक जो बिवाते हो उसको हम प्राथ्मिक्ता दे रहे हैं उसके लिए जो भी आवश्यक्ता है नवीन बाबु ने बहुत अच्छा प्लान किया है भारत सरकार उसम युश्यक्ता होगी कि मैं में मशिन्री की दोनों की आवश्यक्ता इन शारी बातों को ले करके आने वाले दिनों में सब्कानिन व्यवत्ता रिलीपवर्थ रिश्टोरेशन लेकिन एक लॉंग तम योज्रा और वो भी सभी तकी राज्यों को लेकर के कैसे बनाई जाए और उडिशा से मैंने कहा है कि आप दोरा इसका एक ब्लूपरेंट त्यार कीजिए उसमें भी जो आप उडिशा के लिए उसको भी प्राक्षिता देंगे और बहुत अच्छे दरा से मिटिंग में सारे विश्टा हुई है आज जो मेरी राज्यों सरकार जबाब ही है ततकार उनकी रिक्वार्मेंट को धान में रखते हुई है 1000 करोड रूपीश एक हजार करोड रूपीश और रिलीज किया जाए और उसके लिए भारत सरकार तुरन तीम भेजेगी और इस बीच ओडिसा के करीब 10 हजार गाओं और 52 शहरी इलाकों में राहत और पुनर निर्मान का काम तेसी से चल रहा है तूफान ने राज्यों में भारी तबाही मचाई थी इसके चलते संचार बिजली जैसी बुन्या के परिणाम खोशित हो गए हैं इस बार उत्तिन हुए चात्र का प्रतिशत 92.45 पीसिदी है लड़कियों ने 2.31 प्रतिशत के मार्जिन से लड़कों से अधिक अंकला कर वाजी मारी है तेरा चात्रों ने 500 में सी 499 अंकला कर पहला अस्थान प्राप्त किया है वहीं दूसर चात्रों ने सफलता हासिल की वहीं दूसरे स्थान पर चिर्ने के 99.99 प्रतिशत चात्रों ने और अजमेर ने 94.89 प्रतिशत चात्रों ने सफलता अरजित की इसके बाद 80.97 फीसिदी के साथ दिली और साथ 74.49 प्रतिशत के साथ गुहाटी का नंबर है सब करते हैं। मेरे इस बार बोर्ट के परीशा में 98.6% आए हैं, मैं बहुत बहुत जादा खुश हूँ हूँ अपने मांग्स को लेके और इसके लिए मैं अपने पैरंस, अपने टीचर और सभी को शुक्रिया गरमा जाती हूँ मैं ये तो नहीं कहूँ कि मैं भूरे दिन देन पढ़ती हूँ पर हाँ, जितना पढ़ा उसी साफ से आग है अच्छे मांग्स मेरे, और सभी को शुक्रिया मेरे इस अच्छे मांग्स के लिए प्रधान मंत्री नरी मोदी ने चात्र को बढ़ाई दी, उन्होंने ट्वीट करके कहा कि अपने तरुन साथियों पर मुझे गर्व है, आगे के भविश्र के लिए इन बच्चों को धीर सारी शुब काम नाए, मैं आशा करता हूँ कि ये बच्चे आगे भी गौरवान वे करते रहेंगे, साथ ही सिक्षकों और अभी भावकों को भी इस मौके पर बढ़ाई, इस मौके पर सिक्षमंत्री प्रकाज सिंग्जावडेकर ने भी बढ़ाई दी और इसी के साथ इस बॉलिचन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन आप देखते रहें राज्यसाभा टीवी, नमस्कार